दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि 15 नवंबर को World Cup 2023 का पहला सेमीफाइनल मुकाबला भारत और न्यूजीलैंड के बीच मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में खेला जाएगा। न्यूजीलैंड की टीम को सेमीफाइनल में हराकर वर्ल्ड कप के फाइनल में पहुंचने के लिए कप्तान रोहित शर्मा ने भारतीय टीम की Playing 11 में कई बड़े बदलाव करके सबको चौंका दिया है। कप्तान रोहित शर्मा ने भारतीय टीम की Playing 11 में ऐसे ऐसे खिलाड़ियों को खेलने का मौका दिया है जो अकेले के दम पर न्यूजीलैंड की टीम को कुचल कर रख देंगे। दोस्तों, एक बार फिर 2019 वर्ल्ड कप की तरह इस बार भी भारत और न्यूजीलैंड की टीम सेमीफाइनल में एक बार फिर आमने सामने होंगी। 2019 में मिली हार का बदला लेने के लिए कप्तान रोहित शर्मा पूरी तरह से तैयार है और नई रणनीति बना चुके हैं। दोस्तों, कहानी है आज से चार साल पहले की, जब 2019 का वनडे वर्ल्ड कप खेला गया था। उस वर्ल्ड कप में भारत और न्यूजीलैंड की टीम सेमीफाइनल में भिड़ी थी, लेकिन न्यूजीलैंड की टीम ने भारत को हराकर ट्रॉफी जीतने के सपनों पर पानी फेर दिया था। उस समय कप्तान महेंद्र सिंह धोनी थे, लेकिन इस बार कप्तान रोहित शर्मा है, जो कि अभी तक इस वर्ल्ड कप में कोई भी मुकाबला नहीं हारे हैं। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हमारी भारतीय टीम ने इस बार के वर्ल्ड कप में लगातार आठ मुकाबले खेलते हुए जीत हासिल की है। अभी तक किसी भी टीम ने भारत को टक्कर नहीं दे पाई है। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि न्यूजीलैंड के खिलाफ सेमीफाइनल मुकाबले में कप्तान रोहित शर्मा ने भारतीय टीम की Playing 11 में किन 11 धाकड़ खिलाड़ियों को खेलने का मौका दिया है, किस खिलाड़ी को टीम से बाहर किया है और किसे सेमीफाइनल मुकाबला जीतने के लिए शामिल किया है। क्या होगी न्यूजीलैंड के खिलाफ भारतीय टीम की खतरनाक मजबूत Playing 11? दोस्तों, भारतीय टीम की Playing 11 को देखकर आप भी यकीन नहीं कर पाएंगे कि यह भारतीय टीम इस प्रकार से हो सकती है। लेकिन दोस्तों, यह सब जानने से पहले आप सभी को क्या लगता है, क्या हमारी भारतीय टीम सेमीफाइनल में न्यूजीलैंड को हराकर वर्ल्ड कप के फाइनल में पहुंच पाएगी या नहीं? अपनी कीमती राय हमें नीचे comment बॉक्स में जरूर बताइएगा। और अगर आप भी चाहते हैं कि हमारी भारतीय टीम इस बार वर्ल्ड कप की चैंपियन बने तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके हमें अपना सपोर्ट जरूर दिखाएं। तो चलिए दोस्तों, बिना ज्यादा वक्त गंवाए आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम भारतीय टीम की ओपनिंग जोड़ी की बात करें तो न्यूजीलैंड के खिलाफ करो या मरो वाले सेमीफाइनल मैच में कप्तान रोहित शर्मा के साथ शुभमन गिल ही भारतीय पारी की शुरुआत करते हुए नजर आएंगे।
दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि रोहित और गिल कितने खतरनाक ओपनर बल्लेबाज है। भारतीय टीम लगातार नौ मुकाबला जीतने का इतिहास इन दोनों के बदौलत ही बना पाई, क्योंकि ये दोनों ही बल्लेबाज शुरुआत से ही आकर विपक्षी टीम के खिलाफ काफी ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करते हैं। ऐसे में न्यूजीलैंड के खिलाफ एक बार फिर इन दोनों के बल्ले से रन निकालना बहुत ही जरूरी है। 2019 में मिली हार का बदला यह दोनों बल्लेबाज सूत समेत बराबर करेंगे। जबकि दोस्तों, नंबर तीन पर रन मशीन विराट कोहली बल्लेबाजी करने आएंगे। न्यूजीलैंड के खिलाफ किंग कोहली को बल्लेबाजी करना बहुत ही ज्यादा पसंद है। न्यूजीलैंड के गेंदबाजों की ऐसी पिटाई करने वाले हैं विराट कोहली, जिसका अंदाजा कोई लगा भी नहीं सकता है, क्योंकि दोस्तों किंग कोहली नॉकआउट मुकाबले में अपनी पूरी ताकत झोंक देते हैं और भारतीय टीम को तो इस बार अपने बल्लेबाजी के दम पर चैंपियन बनाकर ही छोड़ेंगे। किंग कोहली इस वर्ल्ड कप में अभी तक भारतीय टीम की तरफ से सबसे सफल बल्लेबाज साबित हुए हैं। किंग कोहली न्यूजीलैंड के खिलाफ शतक ठोककर सचिन तेंदुलकर का वनडे में सबसे ज्यादा शतक का रिकॉर्ड भी तोड़ने वाले हैं। जबकि दोस्तों, नंबर चार पर श्रेयस अय्यर को कप्तान रोहित शर्मा ने भारतीय टीम की Playing 11 में खेलने का मौका दिया है। श्रेयस अय्यर ने पिछले मुकाबले में नीदरलैंड के खिलाफ ऐसी तबाही मचाई थी कि देखने वाला हर कोई हैरान रह गया था। शुभमन गिल मात्र चौरानवे गेंदों में 128 रन की नाबाद ताबड़तोड़ पारी खेली थी, जिसमें उन्होंने 10 चौके और 5 गगनचुंबी छक्के अपने बल्ले से लगाए थे। श्रेयस अय्यर मिडिल ऑर्डर में आकर भारतीय टीम को एक बेहतरीन मजबूती देते हैं। जबकि दोस्तों, आपको बता दें नंबर पांच पर विकेट कीपर बल्लेबाज के राहुल को Playing 11 में खेलने का मौका दिया गया है। केएल राहुल इस वर्ल्ड कप में मिडिल ऑर्डर की जिम्मेदारी भरपूर तरीके से निभाते आ रहे हैं। ऐसे में एक बार फिर नॉकआउट मुकाबले में न्यूजीलैंड के गेंदबाजों की जमकर धज्जियां केएल राहुल उड़ाकर रख देंगे। केएल राहुल भारतीय टीम के लिए प्रमुख विकेटकीपर बल्लेबाज के तौर पर शामिल है। न्यूजीलैंड के गेंदबाजों को राहुल के खिलाफ संभाल कर गेंदबाजी करनी होगी, क्योंकि राहुल इस समय जिस तरह की फॉर्म में चल रहे हैं, अगर एक बार मैदान में सेट हुए तो ट्रेंट बोल्ट से लेकर टिम साउदी, मिचेल सेंटनर किसी को भी नहीं छोड़ेंगे। दोस्तों, नंबर छह पर विस्फोटक बल्लेबाज सूर्यकुमार यादव को Playing 11 में खेलने का मौका मिला है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, सूर्यकुमार यादव कितने खतरनाक खिलाड़ी हैं। सूर्या टी ट्वेंटी फॉर्मेट में जिस तरह से तूफान मचाते हैं, उसी तरह से न्यूजीलैंड के खिलाफ सेमीफाइनल मुकाबले में भी बल्लेबाजी करने वाले हैं। सूर्यकुमार यादव हार्दिक पांड्या की जगह Playing 11 में खेल रहे हैं। आपको बता दें, हार्दिक पांड्या चोटिल हो गए हैं, जिसकी वजह से सेमीफाइनल और फाइनल मुकाबला नहीं खेल पाएंगे। सूर्यकुमार को हार्दिक पांड्या की कमी पूरी करनी होगी। हालांकि सूर्या गेंदबाजी तो नहीं कर सकते, लेकिन बल्लेबाजी से भारतीय टीम को फाइनल में पहुंचने तक पूरी कोशिश करेंगे।
जबकि दोस्तों नंबर सात पर ऑलराउंडर बल्लेबाज रविंद्र जडेजा को भारतीय टीम की Playing 11 में खेलने का मौका मिला है। आपको बता दें, न्यूजीलैंड के खिलाफ रविंद्र जडेजा ने 2019 के वर्ल्ड कप में अकेले के दम पर भारतीय टीम को जीत के करीब लेकर गए थे, लेकिन दुर्भाग्य बस मैच को जिता नहीं पाए थे। लेकिन अब की बार सेमीफाइनल में न्यूजीलैंड को अपने बल्लेबाजी और गेंदबाजी के दम पर जडेजा उस हार का बदला जरूर लेंगे। जडेजा इस समय भारतीय टीम की तरफ से ऑलराउंडर के तौर पर काफी कमाल का प्रदर्शन कर रहे हैं, जैसा कि आप सभी ने अभी तक खेले गए नौ मुकाबले में देखा ही है। आपको बता दें, स्पिन गेंदबाजी के लिए कुलदीप यादव को कप्तान रोहित शर्मा ने Playing 11 में शामिल किया है। कुलदीप यादव भारतीय टीम के प्रमुख स्पिनर गेंदबाज हैं। कुलदीप यादव की फिरकी भारी गेंदबाजी के सामने न्यूजीलैंड की बल्लेबाज केन विलियमसन हो या डेविन कॉनवे या रचिन रविंद्र, कोई भी कुलदीप की गेंदबाजी का सामना नहीं कर पाता है। दोस्तों, आपको बता दें, तेज गेंदबाजी यूनिट की कमान जसप्रीत बुमराह, मोहम्मद शमी और मोहम्मद सिराज के हाथ में होगी। भारतीय गेंदबाजों का अभी तक के इस वर्ल्ड कप में सभी टीमों के खिलाफ दमदार प्रदर्शन देखने को मिला, चाहे वह पाकिस्तान हो, इंग्लैंड हो या फिर ऑस्ट्रेलिया। किसी भी टीम ने भारतीय गेंदबाजी का तोड़ नहीं निकल पाई। श्रीलंका की टीम को तो भारतीय गेंदबाजों ने इस कदर बोरिया बिस्तर समेट दिया था कि श्रीलंका की टीम अभी तक सदमे में है। भारतीय गेंदबाजी यूनिट अभी तक के वर्ल्ड कप में सबसे खतरनाक साबित हुई है। न्यूजीलैंड के खिलाफ सेमीफाइनल मुकाबले में एक बार फिर बुमराह, शमी और सिराज मिलकर भारतीय टीम को जीत दिलाएंगे और इसी के साथ ही भारतीय टीम को फाइनल तक भी पहुंच जाएंगे। मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में स्पिन गेंदबाजी को मदद बहुत ज्यादा मिलती है, साथ ही तेज गेंदबाजी को भी उतनी ही मदद मिलती है। हालांकि यह एक हाई स्कोरिंग वेन्यू है।